नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे एडिशन ऑफ vectors के बारे में। इसके अंदर हम सिर्फ आज दो केस लेंगे, बाकी जो नेक्स्ट केस हैं कि जब जैसे कि जो पहला केस है इसमें जो हम ले रहे हैं when two vectors are acting in same direction, एक तो ये केस लेंगे और when two vector are acting in opposite direction, तो दो केस की बात करेंगे। नेक्स्ट जो है कि किसी एंगल पे एक्ट करें जिसके अंदर हम ट्रायंगल ला, पैरेललोग्राम ला और पॉलीगन ला वो भी डिस्कस करेंगे, लेकिन नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। बेसिक हमें ये समझना है कि एडिशन ऑफ वेक्टर होता क्या है। तो सबसे पहले जो है इसका रूल की बात कर लेते हैं कि जनरल जो रूल है Vector Addition का वो है क्या। अब इसके अंदर क्या है कि मान लीजिए अब वेक्टर के बारे में आपको पता है और उसके पार्ट भी पता है, यानी कि ये क्या होती है, यहाँ पे ये होती है टेल और ये वेक्टर का होता है हेड। तो ये जो है आपको वेक्टर के बारे में ये टर्म पता होनी चाहिए, जो भी हम लेक्चर पढ़ेंगे वेक्टर के बारे में तो ये जो टर्म है बार बार आती हैं, तो ये आपको पता होनी चाहिए कि ये टेल है वेक्टर की और ये हेड है। अब देखिए जो Vector Addition की अगर हम बात करें तो Vector Addition किस तरह से होगा। अगर ये टेल है और ये जो हेड है, ये फर्स्ट वेक्टर का और जो दूसरा वेक्टर, एक और वेक्टर आप ले लें, लेकिन जो उसकी टेल हो इसके हेड पे आए और इस तरह से ये दूसरा वेक्टर हो। इसी तरह से आप तीसरा वेक्टर ले सकते हैं, लेकिन उसकी जो टेल है इसके हेड पे आए, इस तरह से। इस तरह से अगर अरेंज होंगे तो हम इनको ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें कि जो इसका रिजल्टेंट होगा, तो रिजल्टेंट क्या होगा, जो फर्स्ट वेक्टर था और लास्ट वेक्टर तक, यानी कि फर्स्ट वेक्टर जो है उसकी टेल और जो लास्ट वेक्टर है उसका हेड, वहाँ तक हम अगर एक लाइन लगाएँ तो ये होता है रिजल्टेंट। इसको दोबारा से समझते हैं। मान लीजिए फर्स्ट वेक्टर इस तरह से है तो ये हेड हो गया। अब दूसरे वेक्टर की जो टेल है इसके हेड पे आएगी। अब मान लीजिए दूसरे वेक्टर की टेल जो है इसके हेड पे आई और यहाँ पे इसका आ गया हेड, जो दूसरा वेक्टर है। अगर आपको रिजल्टेंट लेना है तो फर्स्ट वेक्टर की टेल और जो लास्ट वेक्टर है उसका हेड, इस तरह से आपको बनाना पड़ेगा, तो ये जो है इसका रिजल्टेंट बनेगा। तो इस तरह से आप दिखा सकते हैं कि मान लीजिए ये ए वेक्टर है और मान लीजिए ये बी वेक्टर है, तो रिजल्टेंट इसका इस तरह से आर रहेगा। इसी तरह से हम दो केस ले रहे हैं, ये आप समझ गए होंगे कि जनरल जो रूल है कि एक वेक्टर जो है तो दूसरा जो वेक्टर होगा उसकी टेल इसके हेड पे होगी, तीसरा वेक्टर होगा इसकी तीसरे वेक्टर की टेल इसके हेड पे होगी, इस तरह से अरेंज होने चाहिए। अब ये इस तरह से हो सकते हैं, इस तरह से हो सकते हैं, क्योंकि देखिए इस वेक्टर की टेल इसके हेड पे है और जो रिजल्टेंट होगा फर्स्ट वेक्टर की टेल और लास्ट वेक्टर का हेड, उनको मिला देंगे तो रिजल्टेंट हमारा आ जाता है। तो इस तरह से रिजल्टेंट वेक्टर हम शो भी कर सकते हैं। अब हम केस लेते हैं कि when two vector are acting in same direction, दो वेक्टर हैं हमारे पास और सेम डायरेक्शन में एक्ट कर रहे हैं। मान लीजिए आपने दो वेक्टर ले लिए, एक वेक्टर ए ले लिया, एक वेक्टर बी ले लिया, जो कि सेम डायरेक्शन में एक्ट कर रहे हैं। अब कैसे, एक आपने इस तरह से ले लिया, मान लीजिए ये जो है आपने ए वेक्टर ले लिया, इसी तरह से आपने एक और वेक्टर ले लिया, मान लीजिए ये जो वेक्टर है ये आपने ले लिया बी वेक्टर, तो ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों ही सेम डायरेक्शन में एक्ट कर रहे हैं। अब अगर आप जो है इनको किस तरह से एडिशन कर सकते हैं, यानी कि जो ये दूसरे वाला वेक्टर है इसके टेल को इसके हेड पे रख दें, तो यानी कि यहाँ पे हम डॉटेड में शो कर देते हैं और यहाँ पे जो है हम बी वेक्टर को दिखाते हैं, तो यहाँ पे ये दिखा दें बी वेक्टर। हमने बी वेक्टर को उठाया और उसके हेड के ऊपर रख दिया, यानी कि इसकी टेल इसके हेड के ऊपर रख दी और आगे ये एक्सटेंड हो गया जितना भी था सुटेबल स्केल के ऊपर। अब रिजल्टेंट क्या होता है, फर्स्ट वेक्टर की जो टेल है और लास्ट वेक्टर का हेड है, यानी कि यहाँ से लेके जो है यहाँ तक, पूरा यहाँ तक, यहाँ तक हमारा हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा हमारा रिजल्टेंट। अब जो इसके अंदर रिजल्टेंट क्या होगा, ए था उसके आगे बी जुड़ गया, यानी कि रिजल्टेंट किसके बराबर हो गया, ए प्लस वेक्टर बी। तो यहाँ पे ये रिजल्टेंट रहता है, रिजल्टेंट क्या आएगा, ए प्लस बी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं जब दो वेक्टर हों सेम डायरेक्शन में हों तो रिजल्टेंट क्या आता है हमारा, ए प्लस बी आता है। तो इस केस के अंदर जो मैग्नीट्यूड है रिजल्टेंट वेक्टर का, अगर हम मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर की बात करें वो किसके इक्वल है, sum of the magnitude of two vectors, इन दोनों के मैग्नीट्यूड के सम के बराबर है। और जो इसकी डायरेक्शन है, जो रिजल्टेंट की डायरेक्शन होगी वो भी सेम होगी जो हमारे ये दोनों वेक्टर थे, गिव, दो गिवन वेक्टर थे, यानी कि ये दोनों इस तरफ थे तो ये भी इस तरफ होगा। तो सेम डायरेक्शन में आप इस तरह से इसको सोल्व करेंगे। अब दूसरा केस ले लेते हैं जिसमें ऑपोजिट डायरेक्शन हो। अब आपके पास एक वेक्टर है, मान लीजिए जो ए वेक्टर है वो जो वो तो है आपका इस डायरेक्शन के अंदर, तो ए वेक्टर आपने ये ले लिया, लेकिन जो बी वेक्टर है वो है आपका ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो आपने बी वेक्टर इस दिशा के अंदर ले लिया, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो ए इस तरफ है, बी इस तरफ है। अब हमें क्या करना है कि जो इसकी टेल है बी की, इसके हेड पे रखनी है, तो किस तरह से बनेगा, इसको हम दोबारा से बना लेते हैं कि ये ए वेक्टर जो है, अब ये बी की जो इसकी टेल है इसके हेड पे आएगी, यानी कि जब आप इसके हेड पे रखेंगे तो बिल्कुल इस तरह से ये आ जाएगा और यहाँ पे जो है आप बी इसको शो करेंगे, यानी कि पूरा तो ये था ए वेक्टर और जब आपने इसको ये रखा ये हो गया बी वेक्टर, क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में है, इसकी टेल इसके हेड पे रख दी, तो यहाँ पे यहाँ तक आ गया, तो ये ए और बी इस तरह से आ गया यहाँ पे। अब रिजल्टेंट क्या आएगा, अगर आप रिजल्टेंट की बात करें, रिजल्टेंट जो वेक्टर है वो क्या आएगा, अब ए की टेल और जो लास्ट का हेड यानी कि यहाँ तक का जो है वो रिजल्टेंट आएगा, यहाँ तक का ये वाला, तो ये क्या आ जाएगा रिजल्टेंट, यानी कि ए वेक्टर की टेल और बी के हेड तक ये जाएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था ए की टेल बी के हेड तक, यानी कि लास्ट वेक्टर के हेड तक, फर्स्ट वेक्टर की टेल लास्ट वेक्टर के हेड तक, तो ये जो आ गया ये रिजल्टेंट आ गया। अब देखिए रिजल्टेंट कितना छोटा बना है, यानी कि जो ये रिजल्टेंट आया है ये किसके बराबर होगा, A vector minus B vector के बराबर होगा।
क्यों? क्योंकि ये देखिए अपोजिट डायरेक्शन में है। अब यहाँ पे हमें एक चीज़ देखनी है कि अगर जो है ए जो वेक्टर बड़ा है तो जो है आर क्या हो जाएगा, ए माइनस बी हमारा यहाँ पे आएगा। तो आप कह सकते हैं कि जो रिजल्टेंट है जो, जो भी हमारा इसके अंदर बड़ा होगा उसके अकॉर्डिंग आएगा। यहाँ कहने का क्या मतलब है कि जो रिजल्टेंट की डायरेक्शन होगी, जैसे हमने इस डायरेक्शन में इसको लिया है, इस डायरेक्शन में कौन सा था, ए वेक्टर था। यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि जो ए वेक्टर है वो बड़ा है बी वेक्टर से। अगर आप इसका मैग्नीट्यूड ले लें, यानी कि जो मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर है मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर से बड़ा है, तभी जो रिजल्टेंट की डायरेक्शन जो है उसी वेक्टर के अंदर, उसी डायरेक्शन के अंदर आएगी जो वेक्टर बड़ा होगा, जो बिगर वेक्टर होगा। और यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पे जो रिजल्टेंट है, जो रिजल्टेंट वेक्टर है वो किसके इक्वल टू है, वो हमारा इक्वल टू है difference of the magnitude of the two vectors, यानी कि ए और बी वेक्टर के डिफरेंस के बराबर है। और डायरेक्शन क्या होगी इसकी, डायरेक्शन वो होगी जो कि हमारा बिगर वेक्टर होगा। जैसे हमने यहाँ पे ए बड़ा मान लिया तो ए की डायरेक्शन में ही रिजल्टेंट आएगा। तो इस तरह से जो है आप इसके अंदर देख सकते हैं कि जो रिजल्टेंट है वो इस तरह से आप लिख सकते हैं कि इसको आप दोबारा से अगर लिखना चाहें, यानी कि जो आर जो हमारा रिजल्टेंट वेक्टर है और A vector minus B vector इस तरह से रहेगा। और ये कब रहेगा इस तरह से, इफ जो ए वेक्टर है वो बड़ा हो बी वेक्टर से, इसी तरह से रहेगा, तभी तो हमारा जो रिजल्टेंट है उसी डायरेक्शन में रहेगा। अगर ए बड़ा है बी से तो ए माइनस बी, इस तरह से आप इसको शो कर सकते हैं। तो ये था हमारा एडिशन ऑफ vectors, यानी कि जब दो वेक्टर ऐड करते हैं, एडिशन में लेते हैं सेम डायरेक्शन में और ऑपोजिट डायरेक्शन में। नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा उसके अंदर हम देखेंगे जो हमारे लॉज हैं, यानी कि ट्रायंगुलर लॉ है, पॉलीगन लॉ है, पैरेललोग्राम लॉ है, वो किस तरह से हम जो है एडिशन के अंदर यूज़ करते हैं। Thank you.